आज हम देखना लाए इस वीडियो में अपनी तिरकोण मिती टेबल के बारे में जो कि आर्ट दसवर्ड़ दो पढ़ने से फिले इस टेबल को पढ़ना पर जरूरी है जो इतके मान है उन्ही मानों के आदार पर आर्ट दसवर्ड़ दो को हम हल करेंगे देखते हैं हम सबसे फिले टेबल को बनाते के से फिले ये बनाना सीखेंगे उसके बाद इसके जो मान प्राप्त होंगे उन मानों को रखके हम आर्ट दसवर्ड़ दो के परस्नों को हल करेंगे देखते हैं सबसे पहले यहां पर दिया है एक तो अपने को 0 degree, 30 degree, 45 degree, 60 degree और 90 degree यानि यह जो कौन बनते हैं बीच वाले जिसे इस तरीके से अगर बनाएं तो यह वाला कौन जो बनता है 90 degree इस तरीके से दो को रखते हैं तो यहां पर कुछ ना कुछ कौन बनेगा जो इन कोणों के अंदर 0 degree, 30 degree, 45 degree, 60 degree और 90 degree इस तरीके के कुछ ना कुछ कोण बनेगे तो इन कोणों के जो मान होंगे वो मान अपने को रखना है सबसे पहले हम देखते हैं साइन, theta, cos theta, ten theta, cosec theta और sec theta ये 6 तिरिकोन मिती अनुपात है जिनके अपने को मान ज्यात करने हैं और मान सभी के ज्यात करने हैं साइन के भी सभी मान ज्यात होने चीए 30 डिगरी पेता है 0 डिगरी, 30 डिगरी, 45 डिगरी, 60 डिगरी और 90 डिगरी इसे परका, cos theta को भी जहात होना चीए,chsel by cos theta को भी जहात होना चीए, और sec theta को भी जहात होना चीए बहुती आसानी से बना लेंगे, इस travel को ज्यादा याद करने वाली कोई बात है न्याँ यहाँ पर लिखा हुआ है 0 तो मैं यहाँ पर एक काम करता हूँ सबसे पहले इंगली से गिंती स्टार्ट करते है 0, 1, 2, 3, और यह 4 इस तरीके से आपको 4 तक गिंती लिखना है 0, 1, 2, 3, और 4 यह ठीटा का मान है इसमें कुछ नहीं लिखना है यहाँ से लिखना इस्टार्ट करना 0, 1, 2, 3, और 4 फिर सबके बटे में हम लगाते हैं 4 सबके बटे में 4 लिखना है सबके बटे में कितना लिखना है? 4 यहाँ पर सबके बटे में 4 अब सबके उपर करते था हूँ करनी ठीक है अब इन मानों का हम फल कर लेता है तो अपने को साइन का मान प्राफ्ट हो जाएगा और आगे के सारे मान बहुत ही सिंपल होंगे कोई भी एक मान क्या थोनों चीह उसके बाद हम टेबल को आसानी से बना लेंगे तो पहले लाइन जा बनेगी अपनी जीरो बटे चाथ जब कोई भी संक्या आती है और उसके बटे में जीरो को बटे में कोई भी संक्या लिखी हो थी तो उसका मान मीचे कितना होता है जीरो ही होता है क्या सुन्य एक परीमे संक्या इसे हम P बटे Q के रूप में लिख सकते हैं कि हाँ सुन्य एक परीमे संक्या इसे हम P बटे Q के रूप में लिख सकते हैं और महा पर उधारन के लिए हम लिखते हैं 0 बटे 1, 0 बटे 2, 0 बटे 3, 0 बटे 4 इस तरीके के मान हमने लिखे थे, तो सुन्य के बटे में चाहिए कुछ भी लिखो फिर भी उसका मान कितना होगा, सुन्य तो यह हमने लिख दिया, सुन्य अगला मान आते है एक बटे चार क्या एक को कभी अंडरूट के अंदर या कर्णी के अंदर लिखा हुआ देखा है तो एक को हमेशा कहा लिखा जाता है बाहर अगली बात करते है चार तो चार किसका वर्ग था है दो का चार का जैसे ही बर्ख करोगे क्या आएगा दो तो एक का मान तो कितना होगा एक और चार का मान कितना होगा दो यहाँ पे कितना बनेगा एकटे दो एक को हमेशा करणी से बाहर लिखा जाता है, जोड़े बना के बाहर निकालना है, तो एक को एक इंटू एक लिख दो, कोई दिक्कत नहीं है, हम जैसे इसको बाहर निकाल लेते हैं, तो एक बाहर आएगा, यहाँ पर चार लिखा हुआ है, तो चार को मैं लिख सकता हूँ, द लेकिन यहाँ पर लिखा हुआ अंदर जो निचे की साइड में क्या बचा करणी 2 तो करणी 2 को क्या बार निकाल सकते हैं निकाल सकते हैं करणी 2 का मान करणी 2 ही रहेगा उपर दिया है करणी 3 क्या करणी 3 को अंदर उट के अंदर लिखा हुआ कभी देखा है तो जी बिल्कुल देखा है करणी 3 को under root के अंदर लिखा जाता है क्योंकि इसमें कोई जोडा नी बनेगा 3 into 3 नी लिख सकते इसको इसलिए किसे लिखे करणी 3 का करणी 3 ही रहेगा 4 को हमने अभी देखा है 4 को जब करणी से बाहर निकालते तो कितना माना आता है 2 तो यहां पर लिख देंगे 2 यहां पर 4 को 4 से cancel कर तो यहां बुचे का कितना 1 और 1 को कभी भी करणी के अंदर ने लिखा जाता है इसलिए 1 का 1 बनेगा फस्त वाला मान भी बनाना है बस पहला दिया था 0 बटे 4 जीरो के बटे में चाहिए कोई भी सेंक्या लिखो फिर भी उसका मान कितना होता है जीरो एक बटे 4 तो एक को कभी करणी के अंदर ने लिखा जाता और 4 को 4 जो करणी के अंदर जो 4 होते है वो किसका मान होता है वो 2 का मान होता है इसलिए यहाँ पर दो लिख देंगे दो और चार, तो दो से चार को cancel करते हो तो उपर बचेगा, एक और नीचे बचेंगे दो एक को कभी करणी के अंदर नहीं लिखा जाता इसलिए एक को बहा लिखेंगे और जो को दो है वो करणी के अंदर ही रहेगा अगला दिया है करणी तीन बटे चार, तो तीन को करणी के अंदर ही लिखते हैं तीन अगर करणी के अंदर है तो उसे हम भाहर नहीं निकाल सकते हैं, इसलिए तीन का तीन ही रहेगा क्योंकि यहाँ पर कोई जोड़ा नहीं बना और चार को हम बाहर निकाल लेते हैं, चार कितका मान था, दो का, चार से चार कैंसल कर दोगे, बचेगा एक और एक की घाच चाह, एक लगाओ, दो लगाओ, या दस लगाओ, कोई फरक नहीं पड़ता, इसले हम एक इंटू एक लिखके, एक को बाहर ही लिखेंगे, यह तो मा अगला मान यहाँ पर लिखेंगे, एक बटे करनी दो, फिर यहाँ पर आएगा, एक बटे दो, फिर यहाँ पर आएगा, अगला जो मानता है, इसका जीरो, वो यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है, यानि कोई जीरो डिगरी का मान कितना हुआ, एक, कोई तीर जीरी का मान कितना बटे करनी 2 कोष 7 डिगरी का मान गया होगा 1 बटे 2 और कोष 90 डिगरी का मान का होगा जीरो इस तरीके से हम पढ़ेंगे अगली बात करते हैं टेन की तो यहां पर टेन को बनाते हैं अभी हमारे अच्छे तिरकोर मित्य अनुपार लिखना बाकी है अभी मैंने पांच ही लिखे एक और हम यहां पर लिख लेंगे लास्ट में जो कि टेन का उल्टा बनेगा ज्या लोगे नहीं याद है तब भी कोई दिक्कात नहीं है यह बस यह वाली लाइन भी हम पूरी याद कर लेते तब भी हम बना लेंगे दो कंडिशन होगी अगला देखते हैं अपन टेन टीटा लोगो टेन टीटा बराबर मेंने एक सुत्र पढ़ाया था याद हो तो टेन का क्या अमेशा मान कितना होता है जीरो इसलिए इसको भी इसलिए कितना आएगा जीरो अगली बात करते है फिर इसको भी इससी तरीके से लिखते हैं तो एक BAT Sir 2 और एक BATते 2 के BAT में लिखेंगा करणी 3 दो से 2 गया है तो यहाँ पर कितना बचा एक BAT करणी 3 यानि है सुत्र के आदार एक बटे दो से एक बटे दो गया यहाँ पर कितना बचेगा एक अगले बात करते हैं करणी तीन बटे दो और यहाँ पर है एक बटे दो तो इससे दो से यह दो कैंसल होगा यानि उपर कितना बचा करणी तीन एक के बटे में जब जीरो लिखते हैं ठीकि एक के बटे में जब 0 आ जाए या किसी भी संक्या के बटे में जब 0 आ जाए तो उसका मान होता है अनंद या आप परीभाशित ठीक है, ऐसा भी लिखा उसका वो मिलता है आगले बात करें कोसेक ठीटा कोसेक किसका उलटा होता है, हमने पढ़ा है कि sin theta, sorry, cosec theta, बराबर होता है, एक बटे, sin theta, एक मान निकाल के दिखाता हूँ, cosec theta, बराबर, एक बटे, sin का मान रख दो, यह जो sin theta लिका हूआ था, इसके बटे में कुछ नहीं था, तो एक, तो यह sin का मान है, जैसे इसको हम उल्टा कर दे, एक बटे, sin, तो यह किसका मान बन जाएगा, cosec का मान, इन सब मानों का हम उल्टा करते, एक बटे दो लिका हूआ था इसको दो बटे एक लिखने, एक बट क्योंकि एक के बटे में कुछ नहीं है, फिर भी हम मानते एक ही होता है, अगली बात करने, steak theta, यह किसका उल्टा होता है, तो यह cost का उल्टा होता है, तो पस उल्टा करते चलो, एक का उल्टा, एक, करनी तीन, एक बटे करनी दो का उल्टा, करनी दो, एक बटे दो का यानि यह कितना बनेगा अनंद इसके बाद लास्ट्स आता जो यहां पर दिख रहा है साइद कितना है को टीटा है मैं बॉल दुआ नहीं दीक रहा हो तुम कुछ कः no यह निए कि इंट नसरा है कॉट छे लटें ऊटता है को ऩिश्चत फिर सो बराबर क्या पंदते एक पटे तो कॉट धिटा क्या निए यानि कि ये भी क्या वंगे आप वर्वाशत bigبر यहां पर एक कट्डिय तीन है उक लिखकर अगरणी तीन यहां पर एग लिखेंगी है फिर इसके बाटे में कुछ नहीं है या निकि एक है इसको उल्टा करोगे इ whirl Hi कर्णि तीन और आप पुष का उल्टा कितना होगा जीरो आप अरीपासित का उल्टा कितना होगा एक, इन मानों को जब हम याद कलें तो साइन का उल्टा आपने को यह याद रखना कि साइन का उल्टा कोस को इस तरीके से लिखना इस साइड में, इधार से सुरू करना है, तो लास्त वाला सबसे पहले सेकेंड वाला सेकेंड नमबर पीछे से सेकेंड हो, इस तरीके से इसक एक का बट्टे में 0 तो 10 का मान मिल जाएगा आगे सारे मान simple कोसेगटा कैसे बनेगा इस मान को उल्टा कर तो 0 का बट्टे में कुछ नहीं यानि एक और एक के बट्टे में जब भी 0 लिखेंगे तो इसका मान कितना होगा आप परिपाशिट एक बट्टे दो लिखा हुआ त जो रूड कणनी 2 लिख दो कंनी 3 बटे 2 लिखा हुआ तो 2 बटे कंनी 3 लिख दो और 1 का उल्टा एक होता है फिर इस समयान को चाहो तो इस तरिके से लिख सकता हो ये वाला first आएगा ये वाला second आएगा ये वाला third आएगा ये वाला second और ये वाला fifth या चाहे तो इससी का बते घुट नूहिए साइट से लिखना स्टार्ट कर दो करनी तीन रणी कर्णी सी एक कस का एक करनी तीन और 0 का अलटा, 0. बस यह वाली table याद करने हैं, इसके बाद हम इसके प्रस। वाली की जो question हल करेंगा, अगर यह वाली table का मान गयाते तो हम प्रस। वाली की question आसानी से कर लेगे, इस से objective भी बनते हैं, जो की most important है, पुरी table जो है, most important है, क्योंकि इससे question भी बनता है और इससे objective भी बनते है जो exam में आते हैं तो तब तक जब हम प्रस्वाली स्टार्ट करें तब तक अपने को ये सारे मान याद होने जीए और याद नहीं भी हो तो हम एक काम करेंगे कि जब भी प्रस्वाली की question हल करते हैं तो उस समय इस वाली table को बना के रख लो और इसमें देखके हम बार-बार मान देखेंगे तो इससे क्या हो का अपने को याद हो जाएगी अच्छे से और इस प्रस्वाली की question वेसे simple है बस मान रख के हल करना है तो मिलते हैं प्रस्वाली के वीडियो में तब तक के लिए बाए टेक केर जाएं